नमस्कार दोस्तों, स्वागत है फिर से आप सबका मेरे इस चैनल leega's finalysis में। मैंने अपने पिछले वीडियो में आपको leega के CPR indicator में swing trading से रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट सेटिंग्स एंड कॉन्सेप्ट्स को बताया था। अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो मैंने इसका लिंक ऊपर आई बटन में और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, वहां से आप इस वीडियो को आप ज़रूर देखें। अब इस वीडियो में हम लोग swing trading से रिलेटेड सारे स्ट्रैटेजीज को देखेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि कैसे CPR की मदद से आप एक इफेक्टिव और प्रॉफिटेबल swing trading ले सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं leega की फाइनेंशियल एनालिसिस finalysis. दोस्तों, अगर आप मेरे इस चैनल leega's finalysis को फॉलो करते हैं तो आप जानते होंगे कि मैंने आपको CPR से रिलेटेड सारे कॉन्सेप्ट्स को काफ़ी डिटेल में बताया है और मोस्ट इंपॉर्टेंटली उससे रिलेटेड लॉजिक और अंडरलाइंग बेसिक कॉन्सेप्ट्स को भी समझाने की कोशिश की है, सो that आप न सिर्फ एक अच्छे ट्रेडर बन सकें बल्कि एक इन्फॉर्म्ड एंड नॉलेजेबल ट्रेडर बन सकें। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो मेरे CPR, pivot point और Value Area वाले प्लेलिस्ट को ज़रूर देखें। वहाँ मैंने CPR से रिलेटेड सारे कॉन्सेप्ट्स और स्ट्रैटेजीज को काफ़ी डिटेल में बताया है। लिंक ऊपर आई बटन और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी मेंशन्ड है। Coming back to swing trading, CPR और pivot point से रिलेटेड जितने भी कॉन्सेप्ट्स हैं जो कि इंट्राडे ट्रेडिंग में यूज़ होते हैं, जैसे कि ascending CPR, descending CPR, virgin CPR, narrow range and wide range CPR etcetera, वो सारे कॉन्सेप्ट swing trading के लिए भी काम करते हैं। मैंने इंट्राडे से रिलेटेड इन सारे कॉन्सेप्ट्स को ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है, तो मैं इस वीडियो में swing trading से रिलेटेड इन स्ट्रैटेजीज को बताऊंगा और साथ ही साथ मैं पुराने वीडियोस के रेफरेंस और लिंक्स भी आपको दे दूंगा, सो that आप उन कॉन्सेप्ट्स को और डिटेल्स में जान सकें। अदरवाइज अगर मैं उन्हीं कॉन्सेप्ट्स को रिपीट करता रहूँगा तो ये वीडियोस अननेसेसरली काफ़ी लंबा हो जाएगा। ऑलराइट, तो चलिए मैं एक एक करके आपको swing trading के स्ट्रैटेजीज बताता हूँ with examples on leega's CPR indicator. Alright, तो आगे बढ़ने से पहले आपको ये जानना बहुत ज़रूरी है कि swing trading intraday trading से बहुत ही मिलता जुलता है। जो सबसे बड़ा डिफरेंस है वो है टाइम फ्रेम का। जहां हम इंट्राडे के लिए पाँच मिनट का कैंडल यूज़ करते हैं with CPR time frame of daily, वहीं हम swing trading के लिए वीकली या monthly CPR time frame prefer करते हैं। तो मैं जो जनरली यूज़ करता हूँ वो है weekly time frame with thirty minutes candle stick. तो ये swing trading के लिए आइडियल कॉम्बिनेशन है। ऑलराइट, इसके अलावा हम दो और कॉम्बिनेशन यूज कर सकते हैं, that is monthly CPR time frame अलॉन्ग विथ दो घंटे का कैंडल स्टिक या चार घंटे का कैंडल स्टिक। अगर हम दो घंटे का कैंडल स्टिक सेलेक्ट करते हैं तो ये कुछ ऐसा दिखता है। हम इसको एडजस्ट कर सकते हैं तो लगभग 80 कैंडल्स हमें मिलते हैं विद दिस कॉम्बिनेशन। तो जो मैं प्रेफर करता हूँ वो है weekly CPR time frame with 30 minutes, जहाँ एक वीक में हमें लगभग 70 कैंडल्स मिलते हैं। ये सारे सेटिंग्स मैंने अपने पिछले वीडियो में बहुत ही अच्छे से बताया है, आप चाहें तो वो वीडियो देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं swing trading से रिलेटेड स्ट्रेटजीज जिसकी मदद से आप एक प्रॉफिटेबल और कॉन्फिडेंट ट्रेड ले सकते हैं। तो पहला कॉन्सेप्ट है Value Area का। Value Area बायर्स और सेलर्स के कॉम्बिनेशन से बनने वाला वो जोन है जहां प्राइसेस एक रेंज में ट्रेड करते हैं। लगभग 70% ऑफ द प्राइसेस एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड में इसी Value Area जोन में रहते हैं और जब भी प्राइसेस में एक इम्बैलेंस क्रिएट होता है तो प्राइसेस तेज़ी से ऊपर या नीचे की तरफ भागती हैं, जो हमें एक ब्रेकआउट के रूप में दिखलाई देता है। हम swing trading में भी इन्हीं ब्रेकआउट को कैप्चर करने की कोशिश करते हैं। यह हमें जनरली एक बहुत ही अच्छे ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटीज़ देती हैं। मैंने इस Value Area के कॉन्सेप्ट को बहुत ही डिटेल में और कई एग्जाम्पल्स के साथ इन दो वीडियोस में एक्सप्लेन किया है। आप ये दोनों वीडियोस देख सकते हैं अगर आप Value Area के कॉन्सेप्ट्स को और अच्छे से समझना चाहते हैं तो। अब मैं आपको Value Area की मदद से कैसे एक effective swing trading ले सकते हैं वो मैं आपको दो एग्जाम्पल्स के साथ एक्सप्लेन करता हूँ। तो आप इस चार्ट में देख सकते हैं कि प्राइसेस लगभग दो से तीन दिनों के लिए एक नैरो Value Area में फंसे हुए हैं, जो कि यहाँ इस रीजन से क्लियरली डिमार्केटेड है। और जैसे ही कैंडल्स ने Value Area को ऊपर एक पावर कैंडल के साथ ब्रेक किया, we saw a good upward movement. तो इस तरह आप Value Area की मदद से एक प्रॉफिटेबल swing trading ले सकते हैं with taking a long position. अब हम एक और एग्जांपल देख लेते हैं जहां हम देखेंगे कि Value Area की मदद से आप कैसे एक शॉर्ट ट्रेड ले सकते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि कैंडल्स कुछ दिनों तक एक Value Area में ट्रेड कर रहे हैं जो कि यहाँ क्लियरली डिमार्केटेड है। और जैसे कैंडल ने इस Value Area को एक पावर कैंडल के साथ नीचे की ओर ब्रेक किया, we saw a good downward movement. और इस तरह आपने CPR का वीकली टाइम फ्रेम और 30 मिनट्स का कैंडल के कॉम्बिनेशन से Value Area के कॉन्सेप्ट को इस्तेमाल करते हुए एक शॉर्ट ट्रेड लिया होता तो आपको बहुत ही अच्छा swing trading करने का अपॉर्चुनिटी मिलता। ऑलराइट, तो आप देख सकते हैं कैसे leega का नया CPR indicator, जहां कि हमें एक लंबी अवधि का टाइम फ्रेम चूज करने की अपॉर्चुनिटी मिलती है विद जस्ट वन क्लिक, इसकी मदद से आप कैसे एक सक्सेसफुल और प्रॉफिटेबल swing trading ले सकते हैं by both taking long as well as short positions. Alright, तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अपने अगले स्ट्रैटेजी को। तो Value Area के कॉन्सेप्ट पर ही बेस्ड है मेरी अगली स्ट्रैटेजी, जिसे हम PDH और PDL Breakout Strategy कहते हैं। अगर हम CPR के कॉन्टेक्स्ट में Value Area को समझें तो हम लूजली कह सकते हैं कि किसी भी टाइम पीरियड में उसका CPR एक Value Area को ही दर्शाता है। कहने का मतलब, अगर हम वीकली CPR टाइम फ्रेम में अगर काम कर रहे हैं तो वीकली CPR एक वीकली Value Area को दर्शाता है एंड हेंस PDH और PDL इस Value Area के अपर और लोअर रेंज को दर्शाता है। और हम जान ही चुके हैं कि प्राइसेस जब भी एक Value Area को ब्रेक करते हैं अपसाइड या डाउन साइड, तो यह एक काफ़ी अच्छा मूव देता है, जो कि एक बढ़िया swing trading की अपॉर्चुनिटी भी देता है अगर हम वीकली या मंथली CPR टाइम फ्रेम में काम कर रहे हैं तो। तो मैंने अपने इस video में इसी PDH PDL breakout के कॉन्सेप्ट को काफ़ी डिटेल्स में बताया है। आप इस video को देख सकते हैं in order to understand this concept in more detail. मैं यहाँ पे आपको एक बात क्लियर कर दूँ कि अगर हम वीकली CPR टाइम फ्रेम में काम कर रहे हैं तो यहाँ PDH प्रीवियस डे हाई को ना दिखाकर बल्कि एक प्रीवियस वीक हाई को दिखाता है और PDL प्रीवियस डे लो को ना दिखाकर एक प्रीवियस वीक लो को दिखाता है। तो आपने अगर वीकली CPR टाइम फ्रेम यूज किया है तो ये upper yellow line weekly high दिखाता है और लोअर लाइन वीकली लो लाइन दिखाता है। ऑलराइट, तो जब भी कैंडल्स वीकली अपर लिमिट्स को ऊपर की तरफ या वीकली लोअर लिमिट को नीचे की तरफ ब्रेक करे तो वो हमें एक लॉन्ग और एक शॉर्ट swing trade करने की अपॉर्चुनिटी देता है। ठीक है, तो चलिए इस PDH PDL breakout based swing trading को कुछ एग्जाम्पल्स की मदद से समझ लेते हैं। तो यहाँ आप क्लियरली देख सकते हैं कि हमने वीकली CPR टाइम फ्रेम यूज़ किया है और 30 मिनट्स का कैंडल यूज़ किया है और हम देख सकते हैं कि जब भी एक बड़े पावरफुल कैंडल ने वीकली हाई को एक मोमेंटम के साथ ब्रेक किया है then we can see a very good upward movement. तो अगर आप इस स्ट्रैटेजी के बेस पे ये एक लॉन्ग ट्रेड लेते तो आपको बहुत ही अच्छा swing trading मिलता और लकीली अगर आपने इसे कुछ और दिनों के लिए होल्ड किया हुआ होता तो ये आप देख सकते हैं कि कितना बड़ा स्विंग था। ठीक है, एक और एग्जाम्पल से इस कॉन्सेप्ट को समझ लेते हैं। तो यहाँ हम इस कॉन्सेप्ट को यूज करते हुए एक लॉन्ग ट्रेड की बजाय एक शॉर्ट ट्रेड कैसे लेते हैं वो मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ। तो यहाँ हम देख सकते हैं कि जैसे ही एक डिसेंट साइज पावर कैंडल ने प्रीवियस वीक लो को नीचे की तरफ ब्रेक किया तो हमें एक बहुत ही अच्छा डाउनवर्ड swing trade देखने को मिला। तो आप ये देख सकते हैं कि ये कॉन्सेप्ट बहुत ही अच्छे से swing trading के लिए काम करता है। अगर आप previous week high, previous week low या फिर प्रीवियस मंथ हाई और previous month low breakout concept को यूज करते हैं एक लंबी अवधि के कैंडल स्टिक पे, तो ये आपको एक अच्छी swing trading करने की अपॉर्चुनिटी देता है। होप ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा। अगर नहीं आया है तो आप मेरा वो video ज़रूर देखें। ठीक है, तो अभी तक आपने दो बहुत ही महत्वपूर्ण वैल्यू बेस्ड स्ट्रेटजीज को देखा।
ये बहुत ही अच्छी स्ट्रैटेजीज हैं और मार्केट में काफ़ी इफेक्टिवली काम करती हैं। मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि आप इन स्ट्रैटेजीज को अच्छे से समझ लें और इन्हें सफिशिएंट टाइम खुद से बैक टेस्ट करें लाइव मार्केट में, तब आप काफ़ी कॉन्फिडेंट फील करेंगे and I am sure you would be able to make a decent profit out of it. All right, तो अभी मैंने Value Area और CPR बेस्ड दो बहुत ही महत्वपूर्ण कॉन्सेप्ट को आपको एक्सप्लेन किया है, जिसकी मदद से आप बहुत ही आसानी से एक swing trading ले सकते हैं। इसी तरह CPR बेस्ड कई और भी कॉन्सेप्ट हैं और स्ट्रेटजीज हैं जिनकी मदद से आप बहुत ही आसानी से swing trading ले सकते हैं। उन स्ट्रेटजीज को मैं अगले वीडियो में आपके लिए एक्सप्लेन करूंगा, क्योंकि अगर मैं इसी वीडियो में सारे स्ट्रेटजीज को कवर करने लगा तो ये वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा and you will lose all the interest. तो आप आने वाला वीडियो ज़रूर देखें जिसमें मैं CPR बेस्ड आगे के स्ट्रेटजीज आपको बताऊंगा। Hope you would have liked my effort. Don't forget to express your love if you do so. Do like, share and subscribe my channel, and do let us know your thoughts and queries by writing in the comment box below. Watch out other videos in the series Basics of CPR, Pivot Points and Value Area to gain an in-depth knowledge. On that note, I'm signing off. Do take care of yourself and your loved ones. Stay healthy, stay happy. Bye-bye.